तो इस तरीके का डिज़ाइन coreldraw में कैसे बनाएंगे, चलो आज की इस वीडियो में हम इसी चीज़ को सीख लेते हैं, बिल्कुल स्टार्ट से लेकर के फिनिश तक।
सबसे पहले तो हम अपना coreldraw ओपन कर लेंगे और coreldraw जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि पेपर का साइज़ आपको दिख जाएगा, ए फोर, लेटर, कस्टम, बहुत सारे यहाँ पे साइज़ होते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप आएंगे, देखेंगे मिलीमीटर लिखा है, इसको आप चाहें तो इंचेस कर सकते हैं, फिर इसी तरीके से आप चाहें तो सेंटीमीटर कर सकते हैं, यानी जो भी आपको समझ में आए आप उसी का इस्तेमाल यहाँ से कर सकते हैं। अभी हमने कुछ भी नहीं किया, डायरेक्ट ये यहाँ पे शो कर रहा है, तो हम इसको मिलीमीटर पे ही रहने देंगे क्योंकि मैं मिलीमीटर पे ही काम करता हूँ। अब अपने कार्ड को आपको स्केल से माप करना है, बाहर वाला हिस्सा यानी उसका आउटर हिस्सा, फिर उसके बाद माप करने के बाद ऊपर वाला, ऊपर यानी ऊपर वाला हिस्सा यानी ये वाला जितना भी हो रहा है हम यहाँ पे उसको ऐड करेंगे। जैसा कि इस कार्ड के लिए हम यहाँ पे लेते हैं एक सौ पैंसठ एम एम, तो हम यहाँ पे डाल देंगे एक सौ पैंसठ। इन पूरे को सिलेक्ट करेंगे, एम एम के साथ में सिलेक्ट करना है और यहाँ पे हम एक सौ पैंसठ डाल देंगे। उसके बाद नीचे वाले को भी हम पूरा सिलेक्ट करेंगे। अब इसकी लंबाई नापेंगे यानी ऊपर से नीचे तक, आउटर हिस्सा ही हमें मापना है, तो ये हो जाएगा हमारा दो सौ पैंसठ। हम यहाँ पे दो सौ पैंसठ लिख के और इंटर कर देंगे तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारा कार्ड दिखेगा। ये तो हो गया बाहर बाहर हिस्सा। अब डिज़ाइन हमको इसके अंदर करना है तो ये गाइडलाइन ऊपर से पकड़ के लाएंगे और यहाँ पे रख देंगे। इसी तरीके से इसको नीचे भी रख देंगे और फिर इस साइड भी रखेंगे और साथ ही में हम इस साइड भी रख देंगे। यानी अब हमको जो काम करना है तो इसके अंदर काम करना है, इसके बाहर नहीं, क्योंकि हमें प्रिंट करना है। तो अगर हम डिज़ाइन पूरा यहाँ से बना देंगे तो फिर प्रिंट करने में दिक्कत होगी, इसलिए हमने इतना मार्जिन छोड़ दिया। अब इसके अंदर हमको डिज़ाइन करना है। अभी आपने जो कार्ड देखा उसके अंदर एक ही मैटर दो अलग-अलग लैंग्वेज में थे, यानी उर्दू में भी था और इंग्लिश में भी था। तो अब इसी में हमें उर्दू का भी डिज़ाइन डालना है और इंग्लिश का भी डिज़ाइन डालना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे हम उर्दू का कुछ मतलब जो लिखा जाता है वो डालेंगे। तो अभी मैं आपको लिख के नहीं दिखा रहा हूँ, मैं एक उर्दू का कार्ड ओपन कर ले रहा हूँ, उसी में से उठा के इसमें डाल के दिखा देता हूँ। मैंने एक कार्ड यहाँ पे पेस्ट कर लिया है और इसको थोड़ा सा बाहर कर दूंगा मैं। अब यहाँ पे सबसे ऊपर जो हिस्सा होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और शादी खाना आबादी, और फिर उसके नीचे मुकरमी जनाब अस्सलाम वालेकुम, ये लिखना होता है उर्दू कार्ड में। तो मैं इन तीनों को यहाँ से सिलेक्ट करूँगा और उठा के लाके यहाँ पे मैं फिट कर दूँगा। ठीक है, बिल्कुल सेंटर में आपको रखना है। सेंटर वगैरह अभी आप मिलाएंगे अच्छे तरीके से, जितना अच्छा सेंटर मिलेगा उतना अच्छा आपका डिज़ाइन लगेगा। <clears throat> अब इसके बाद लड़का या लड़की का नाम आपको लिखना है तो उसको हम यहाँ पे इस साइड लिखेंगे।
लड़का लड़की के नाम के नीचे फिर उसके बाप का नाम लिखेंगे, फिर उसके बाद उसका एड्रेस लिखेंगे कुछ इस तरीके से, और उसी तरीके से उसके भी बाप का नाम और फिर उसके गांव का नाम, और बीच में यहाँ पे हम हमराह डाल देंगे, जिसको हिंदी में संग बोला जाता है। तो यहाँ पे हमराह है, हम इसको कॉपी करके और यहाँ पे लाके डाल देते हैं। अभी इन सब की हमको सेटिंग करनी पड़ेगी। तो ये सब तो एक एक लाइन में ग्रुप है, लेकिन ये हमरा शायद ग्रुप नहीं है, तो पूरे को सिलेक्ट करके कंट्रोल जी से ग्रुप कर लेंगे। अब बाहर से इन सबको सिलेक्ट करके सी प्रेस करेंगे, ये बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लड़के का नाम और लड़की का नाम, उनके एड्रेस वगैरह के साथ हमने इधर लिख लिया। अब इसी सेम चीज़ को इस साइड हम इंग्लिश में लिख देंगे, तो यहाँ से हम इंग्लिश वाला भी उठा लेते हैं, ठीक, यहाँ पे रख देंगे। इन सबको भी बाहर से सेलेक्ट करेंगे और सी प्रेस कर देंगे, ये भी हमारा हो गया। अब बीच वाला हिस्सा हमारा बच रहा है, तो इसमें हम कोई डिज़ाइन ऐड करेंगे। आप जो चाहें वो डिज़ाइन कर सकते हैं। फ़िलहाल के लिए मैं इसी को उठा लेता हूँ, राइट क्लिक करके अनग्रुप कर दूंगा और ऊपर आप देखिए इसमें ये वाला डिज़ाइन है, मैं इसको यहाँ पे लाता हूँ और यहाँ से इसको मैं नब्बे पॉइंट पे घुमा लूँगा। नब्बे पे नहीं घूम रहा है, पहले ज़ीरो करके देखते हैं। हाँ, ये ज़ीरो पे सही है। इसको थोड़ा सा आप बड़ा कर दीजिए कुछ इस तरीके से। आपने जो कार्ड वीडियो में देखा उसमें चूँकि ये सब बड़ा बड़ा था तो बीच में जगह ज़्यादा नहीं था। अगर आपको लग रहा है कि आपके पास जगह ज़्यादा बच रहा है तो इसको यहाँ कर दीजिए और इसको यहाँ कर दीजिए, ठीक है। और फिर इन दोनों को सिलेक्ट करके कंट्रोल जी से ग्रुप करिए, पी प्रेस करिए ताकि पेज के सेंटर में रहे, और थोड़ा सा ऊपर ला के यहाँ पे रखिए। अब इस बीच में हम गुलाब यानी रोज़ वगैरह डाल सकते हैं, गुलाब का फूल वगैरह, या फिर कोई अदर डिज़ाइन, लेकिन फ़िलहाल अभी रहने देते हैं। अभी देखेंगे कि ये क्या और कैसे बनेगा। या फिर अगर जगह है तो हम इसको भी यहाँ पे डाल सकते हैं, हस्बे प्रोग्राम जो लिखा होता है वो। नहीं तो सिंगल कार्ड है और इसी में उर्दू और इंग्लिश भी डालना है तो इसकी भी ज़रूरत नहीं है। वो तो जगह के हिसाब से होता है कि कितना हमारे पास जगह है कितना नहीं है। लड़का लड़की का नाम हो ही गया, ठीक है, उर्दू में भी हो गया, इंग्लिश में भी हो गया। अब हमारे पास बच रहा है चश्मे बरा, अड्डाई और प्रोग्राम। तो सबसे पहले हम प्रोग्राम को सेट करेंगे और प्रोग्राम को सिर्फ इंग्लिश में लिखेंगे बीच में, क्योंकि सिंगल कार्ड है, उसी में सब कुछ हमको ऐड करना है। तो उसके लिए हम चाहें तो इसी बॉक्स को यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। ये जो हमारे पास बॉक्स है इसी को हम यहाँ पे लाएंगे, थोड़ा सा बड़ा कर देंगे, ठीक है। अच्छा लगना चाहिए, जो भी आपको सही लगे, तो हम इसको कर सकते हैं। जिस जो मैंने कार्ड आपको दिखाया था उस कार्ड में क्या था, सिर्फ और सिर्फ हमने एक बॉक्स लिया था यहाँ से, कुछ इस तरीके से बॉक्स था। अब इस वाले को ब्लैक कर दिया गया था, ठीक है, और इसके ऊपर हमारा प्रोग्राम लिखा गया था वाइट से। तो आप चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं, नहीं तो आप इस पर भी लिख सकते हैं, क्योंकि प्रिंट आपको सिल्वर से करना है तो डायरेक्ट ऐसे डाल देंगे तो प्रिंट आपका अच्छा आएगा। इसकी भी सेटिंग अभी हम करेंगे, फ़िलहाल के लिए ये भी हो गया। और अब इसके नीचे चश्मे बरा यानी घर वालों का नाम और अद्दाई यानी कि विनीत वो डालना है, तो उसको हम सिर्फ़ और सिर्फ उर्दू में ही डालेंगे। तो यहाँ से चश्मे बरा को पूरे को कॉपी कर लेंगे और इस साइड डाल देंगे, थोड़ा सा बड़ा कर देंगे और यहाँ से अद्दाई को कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे डाल देंगे, इसको भी बड़ा कर देंगे। अभी हमारे पास स्पेस बच रहा है तो हम चाहें तो इंग्लिश भी इसका ऊपर या नीचे ऐड कर सकते हैं, उर्दू वाले को ऊपर करके, नहीं तो फिर इसको आप थोड़ा सा नीचे कर दीजिए क्योंकि वाइट स्पेस भी काफ़ी ज़रूरी है, अच्छा लगेगा आपका कार्ड देखने में। अब इसके बाद यहाँ से इसको आप उठा लीजिए और यहाँ लगा दीजिए। इसी तरीके से कोई और रोज़ यानी गुलाब का फूल दूसरा हो तो उसको आप यहाँ पे लगा सकते हैं। ये देखिए अभी आपका ये बिल्कुल शानदार दिखने लगेगा। अनग्रुप करते हैं और इसको थोड़ा सा इधर कर दीजिए और इसको भी इधर कर दीजिए, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप कार्ड की डिज़ाइन कर सकते हैं। अब इसमें आप देखिए कि कहीं आपको जगह खाली लग रहा है तो कुछ और वहाँ पे ऐड कर दीजिए, लेकिन खाली जगह भी छोड़ना चाहिए क्योंकि पूरा भर देंगे कार्ड तो कार्ड में उतना मज़ा नहीं आएगा। अब एक चीज़ ये देखिए, अगर आपको सिर्फ उर्दू में ही चश्मे बरा और अद्दाई लिखना है, बीच में आपको लग रहा है कि जगह ज़्यादा है, तो अब इसको पुर करने के लिए यानी कि भरने के लिए इन पूरे को हम सिलेक्ट करेंगे और थोड़ा सा ऊपर कर देंगे। अब नीचे वाला जो हिस्सा बच रहा है ना, हम इसमें कोई डिज़ाइन डालेंगे। जैसे कि ये बॉर्डर है, हम इसको यहाँ पे लाते हैं, नब्बे पॉइंट पे घुमाते हैं और इसको हम यहाँ पे डाल देंगे, ठीक। थोड़ा सा बड़ा कर देंगे कुछ इस तरीके से। अब देखिए आपका कार्ड ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। और भी कुछ अगर आपको समझ में नहीं आया या जानना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए, उसके ऊपर भी डिटेल में वीडियो बना दी जाएगी। वैसे ऑलरेडी इन सब के ऊपर पूरा डिटेल वीडियो बहुत पहले से बना पड़ा हुआ है। आप tr Bahadurpur सर्च करिए और एक एक वीडियो करके देखते रहिए, सीखते रहिए।